विल्कम दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको इस तुरन डिजाइन बुन कर बताऊंगी तो पूरे वीडियो के इन तक जरूर देखे और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबाए ताकि म मैं जो कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उससे आप आसानी से देख पाएं तो आईए दोस्तों हम इससे बुनते हैं तो इस तुरंट डिजाइन बुन्य के लिए हमें सबसे पहले इस तरह का फलावर बनाना पड़ता है तो इस तरह का फलावर बना लेंगे तो आप इस तरह का तुरंट डिजाइन बहुत ही असान तरीकों से बना पाएंगे तो आईए पहले इस तरह का डिजाइन बनाते हैं तो यहाँ पर हम पहले थोरह से उनको पुरे उंगली में लपितना शुरू करेंगे और थुरा सा मुटा हो जाए तो हम इससे निकाल लेंगे और इस तरह से हम यहां पी डबल कुरुस या बुल लेंगे अ कई मता बुल लेंगे झाल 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 तो आप यहां पर देख सकती हैं इस तरह से हम बून लेंगे उसके बाद से हम यहां पर वाइट कलर को एड़ करेंगे और हम यहां पर तिन डबल कुरूसिया बूनेंगे इस तरह से तिन डबल कुरूसिया बूने के बाद से हम यहां दो चैन लेंगे और वापस फीर हम तिन डबल कुरूसिया बूनेंगे इस तरह से हमें बूनना है उसके बाद से हम यहां बिश में चैन बूनेंगे तो आप यहां पर ठिक्या जितना बड़ा बिनेंगे उस हिसाब से आप यहां पर चैन लेंगे हम यहां पर आठी चैन लिए हैं और से मिसी तरह से यहां पर तिन डबल कुरूसिया फिर दो चैन फिर तिन डबल कुरूसिया हम बूनेंगे तो आएए देखते हैं और सबस्ते हैं तो आप पुरा विडियो को इन तक जरूर देखें और समझें के कैसे बूनाएगा कर दो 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 दो कर दो कर दो में रári तो इस तरह से हमारा flower design बन के ready हो जाएगा और आप जब इस tymon design के लिए बनाए अप इसका बहूँ सारा flower design बना लें और इससे आप जोईन कर दें तो आपका तुरं डिजाइन बन जाएगा तो हम आपको यहां पे जोडना भी बताएंगे आप इससे चाहे तो सुई की हेल्प से भी इससे जॉइन कर सकते हैं तो हमें आपे आपको कुरोसिया से ही जोरकी हम आपको बता रहें तो इस तरह से आप जितने भी फ्लावर डिजाइन बनाएंगे आप इससे इस तरह से लेंगे आप पूरे इससे लाश्ट तक चॉइन कर सकती है इससे तरह से आपको जितना भी टिकिया डिजाइन बनाना इससे तरह से हम इसे जॉइन कर देंगे तो इस तरह से हमारा इस जॉइन हो जाने के बाद से दिखेगा तो दुस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करे और शायत में बेल आइकन को भी दबाए ताकि मैं जो कोई भी वीडियो अपलोड करूँ उसे आप असानी से देख पाएंगे तो दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना भी न भूले तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए डिजैन के साथ थैंक यू